हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे चैनल ecohill agri में। तो आज से हम अपना स्टार्ट करेंगे क्या सबसे मच अवेटेड जो सीरीज़ थी वो, यानी कि AFO सीरीज़, ठीक है। तो हमने प्रीवियस क्लास यानी जो AFO मेंस के जो सिलेबस को मैंने डिस्कस किया था कि सात जो टॉपिक है उसी में से घूम फिरा कर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं। तो वो सात टॉपिक हम आज से कवर करना स्टार्ट करेंगे। तो आपको सात से आठ वीडियो में आपका सातों का सातों टॉपिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो कौन कौन से सात टॉपिक है? Crop horticulture, seed technology, agriculture economics, आपका फिर है सॉइल रिसोर्स, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एनिमल हस्बेंड्री, देन है rural welfare and sorry rural welfare activities in India, ठीक है। इंडिया में जो रूरल एक्टिविटीज हो रही है, रूरल वेलफेयर एक्टिविटीज हो रही है, जो कि गवर्नमेंट स्कीम्स, पॉलिसीज, मेजर्स वगैरह लेके आ रहे हैं, तो उनके बारे में हम देखेंगे, जो कि AFO में, AFO के मेंस के सिलेबस में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज हमारा टॉपिक कौन सा है? Crop horticulture. तो देख लेते हैं crop horticulture को। तो देखिए फ्रेंड्स, तो crop horticulture में मेन आता है हमारा क्या? हॉर्टिकल्चर, ठीक है। तो हॉर्टिकल्चर में क्या पढ़ते हैं आप? बेसिकली बीएससी में पढ़े ही होंगे कि वेजिटेबल और आपका फ्रूट्स के बारे में पढ़ा जाता है। तो हम भी यहीं पे वही करेंगे, वेजिटेबल और फ्रूट्स के बारे में पढ़ेंगे और हम यहाँ पे देखेंगे किस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं और फिर हम उसे डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस के साथ, है ना। तो सबसे पहला अपना टॉपिक देख लेते हैं स्पेसिंग, फिर टाइम ऑफ सोइंग और फिर सीड रेट। यहाँ एक चीज़ छूट गया है फ्रेंड्स, आप नोट कर लेना, सोइंग मेथड, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पूछ लिया जाता है। अब इससे क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है? कोई भी फ्रूट या पर्टिकुलर वेजिटेबल का नाम दे देगा, बोलेगा भैया इसका स्पेसिंग बताओ, भैया इसका टाइम ऑफ सोइंग बताओ, तो वो हो गया। नेक्स्ट है वैरायटी, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी। कोई भी वैरायटी उठा के आपको दे देगा, बोलेगा भैया ये कौन सा वैरायटी है, ये किसका वैरायटी है, वो हमें नाम बताइए। पढ़ के आए हो ना एग्जाम में AFO में, कि ऐसे ही पढ़ के उठ के आ गए हो, तो बताओ भैया वैरायटी का नाम। अब है कि हर्बिसाइड एंड पेस्टिसाइड, ठीक है, इससे कैसे क्वेश्चन पूछेगा, इससे देखो फ्रेंड्स कैसे क्वेश्चन पूछेगा बताता हूँ। कोई एक केमिकल का नाम दे देगा, बोलेगा भैया आप मुझे ये बताओ कि ये हर्बिसाइड है, पेस्टिसाइड है, वीडीसाइड है, रोडेंटिसाइड है, क्या है भैया। या फिर हर्बिसाइड का जब हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, वीडीसाइड का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, ठीक है, तो उसमें भी पूछ लेता है ये किस टाइप का क्लासिफिकेशन के अंडर आता है, है ना, कुछ भी पूछ लेगा। तो नेक्स्ट है हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज वगैरह मिलेंगी हमें यहाँ पे प्लांट्स के रिगार्डिंग, फ्रूट्स के रिगार्डिंग और आपको वेजिटेबल के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे हमें उसे ध्यान देना है। नेक्स्ट है preservation of food, sorry fruit and vegetables. Vegetable और फ्रूट्स को हार्वेस्ट करने के बाद कैसे प्रिजर्व करना है, कितने डिग्री में प्रिजर्व करना है, कहाँ प्रिजर्व करना है, वो सब चीज़ें हम यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ से बेसिकली क्वेश्चन उतना नहीं उठता है।
अब नेक्स्ट टॉपिक सिक्स क्या है, क्रॉपिंग सिस्टम का टाइप, ठीक है। क्रॉपिंग सिस्टम क्या है, कैसे क्रॉपिंग सिस्टम काम करता है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है, पता है क्या, डिफरेंट डिफरेंट डिजीज क्रॉप्स के, फ्रूट्स के, वेजिटेबल्स के, different different disorder, physical disorder, physiological disorder, different different nutritional deficiencies. बोलेगा भैया फ्रूट क्रैकिंग जो हो रहा है वो किस डिफिशियंसी, मतलब कि कौन से न्यूट्रिशन के डिफिशियंसी के कारण हो रहा है। जैसा आप लोग जानते होंगे ना, सत्रह अठारह जो होता है न्यूट्रिशनल एलिमेंट, ठीक है, तो उसमें से बोरोन के कमी के कारण हो रहा है, नाइट्रोजन की कमी के कारण हो रहा है, तो भैया नाइट्रोजन की कमी के कारण क्या होता है, है ना, ये सारी चीज़ें बेसिकली यहाँ पे पूछी जाती है। तो चलते हैं अपना फर्स्ट टॉपिक के ऊपर, spacing, time of sowing and seed rate और सोइंग मेथड। यहाँ पे सोइंग मेथड छूट गया, आप लिख लेना। तो अब क्या देखेंगे, अभी आपके पास भी बहुत कम टाइम बचा होगा, तीन से चार महीने बाद तो एग्जाम ही है, है ना, तो बहुत कम टाइम बचा है, तो सारे सभी फ्रूट्स और वेजिटेबल पढ़ के कोई फ़ायदा है नहीं, उल्टा मेरा ही टाइम वेस्ट है, आपका भी टाइम वेस्ट है, सबका टाइम वेस्ट है। तो हम क्या करेंगे, कुछ पर्टिकुलर फ्रूट्स, कुछ पर्टिकुलर वेजिटेबल जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आने के चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो उन सभी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को हम लोग देखेंगे, पढ़ेंगे, सीखेंगे, जानेंगे, आप दिमाग में घुसा लेना, रट के, पढ़ के या फिर कैसे भी। अब हम देखते हैं कौन कौन सा फ्रूट इंपॉर्टेंट है। वो है पाइनएप्पल, आपका पोमेग्रेनेट अनार, बनाना, मैंगो, कोकोनट, आपका पपाया और गुआवा और साइट्रस फ्रूट। साइट्रस फ्रूट में देखिए फ्रेंड्स आपको तीन पढ़ना है, ठीक है, कितने पढ़ने हैं, तीन पढ़ने हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है फ्रेंड्स लाइम, और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है एप्पल, ठीक है, पूछ लेगा एप्पल भाई क्लाइमेट्रिक है, नॉन क्लाइमेट्रिक है, कुछ भी पूछ लेगा। तो है पोटैटो। अब वेजिटेबल में आ जाते हैं potato, tomato, cabbage, jackfruit. Jackfruit से भी बहुत कम क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको, लेकिन पढ़ना तो है ना। तो फिर ओनियन, आपको चिली, आपको ब्रिंजल, नेक्स्ट ओकरा, ठीक है, इन सभी वेजिटेबल एंड फ्रूट्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे। अब आ जाते हैं फ्रूट्स और वेजिटेबल के बारे में क्या क्या पढ़ना है। आपको पूछ लेगा, आपको बॉटनिकल नेम पूछ लेगा, या फिर किसी का बॉटनिकल नेम दे देगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल अनानास कोमोसस, बॉटनिकल नेम दे दिया, पूछेगा भैया बॉटनिकल नेम है किसका, पाइनएप्पल का है, पोमेग्रेनेट का है, बनाना का है, या फिर मैंगो का है, है ना। तो आपको पाइनएप्पल पे टिक मारना पड़ेगा, है ना। अब एक एक करके देख लेते हैं क्या क्या पूछेगा। सबसे पहले तो बॉटनिकल नेम, नेक्स्ट है सोइंग टाइम हमारा, नेक्स्ट है टाइम सॉरी सोइंग मेथड हमारा, नेक्स्ट है टाइम ऑफ सोइंग, है ना, कब हम सोइंग करते हैं सब, और फिर है हमारा स्पेसिंग। और इसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पता है कौन सा है, ये।
सोइंग मेथड, ठीक है। पूछ लेगा भैया सकर जो है किस फ्रूट का सोइंग मेथड है, दे देगा फिर से पाइनएप्पल, पोमेग्रेनेट, बनाना, मैंगो। भैया किसका टिक मार, या फिर नॉन ऑफ दिस, कुछ भी दे देगा। तो आपको पाइनएप्पल पे फिर से टिक मारना पड़ेगा, है ना। तो देख लेते हैं। अब यहाँ पे पढ़ने से पहले एक और चीज़ ध्यान में रखना फ्रेंड्स कि अधिकतर वेजिटेबल्स जो होते हैं ना वो सीड से नर्सरी बनाया जाता है, फिर उसका ट्रांसप्लांटिंग होता है, तो वो कॉमन चीज़ हो गया वेजिटेबल केस में। तो पूछेगा कौन सा जो एक अलग सा नाम दिखता है, जैसे यहाँ पे सकर दिखा है ना, एयर लेयरिंग तो कॉमन सा नाम है, ठीक है, कटिंग भी कॉमन सा नाम है, अब जो है ग्राफ्टिंग भी कॉमन सा नाम है, सीड भी कॉमन है, ठीक है, सीड भी यहाँ भी कॉमन है। अब स्टूलिंग आया, गुआवा का, गुआवा क्या क्या है, स्टूलिंग आया, सोइंग मेथड, ठीक है, सोइंग मेथड क्या आया, स्टूलिंग आया, माउंड लेयरिंग आया, ये बहुत कम कोई सुना होगा। अब क्वेश्चन यहीं से उठते हैं, ठीक है, कुछ जो अलग दिखता हो। तो यहाँ पे मैं इरेज कर लेता हूँ। हाँ, तो चलिए देखते हैं पाइनएप्पल। सबसे पहला है पाइनएप्पल, अनासस, सॉरी अनानास कोमोसस, है ना, क्या है, अनानास कोमोसस। फिर से बोलेंगे अनानास कोमोसस। इसको बार बार दोहराना फ्रेंड्स, आपको दिमाग में बैठ जाएगा, सेटअप कर जाएगा। इसका सोइंग मेथड है सकर, याद रखना, कुछ स्पेशल है नाम। फिर टाइम ऑफ सोइंग दिसंबर से मार्च, और स्पेसिंग कितना है, थर्टी इंटू सिक्सटी सेंटीमीटर। ये बेसिकली क्या है, रो इंटू प्लांट का डिस्टेंस, ठीक है। नेक्स्ट है पोमेग्रेनेट। पोमेग्रेनेट क्या, प्यूनिका ग्रेनेटम। अब है कटिंग और एयर लेयरिंग, कैसे होता है, दो मेथड से होता है, कटिंग और एयर लेयरिंग। अब इसका जुलाई अगस्त होता है टाइम ऑफ सोइंग, ठीक है। और स्पेसिंग कितना होता है, 2.5 point five into three point five metre, row into plant का डिस्टेंस। फिर है बनाना हमारा, मूसा स्पेसिस सबको पता है, ये सोर्ड सकर, ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछ चुका है, ठीक है, हो सके तो इस बार पूछ दे क्योंकि प्रीवियस ईयर से है। तो फिर इसका जो time, sorry time of sowing है वो अक्टूबर से नवंबर, और इसका जो स्पेसिंग है 1.5 point five into one point five metre. अब है मैंगो, सबको पता है मैंगीफेरा इंडिका या फिर मैंजीफेरा इंडिका, जो बोलना है आपको बोलो, प्रोनाउंसिएशन से कोई मैटर नहीं करता है टिक मारने में। और सीड और ग्राफ्टिंग है, इसका क्या सोइंग मेथड, ठीक। अब है जून जुलाई, ऑब्वियसली बात है सबको पता है। अब यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात यह है फ्रेंड्स कि इसका जो जनरल जो मतलब कि नॉर्मली जो मैंगो का स्पेसिंग होता है ना वो है टेन इंटू ट्वेल्व मीटर।
ठीक है, रो इंटू प्लांट का डिस्टेंस है, स्पेसिंग है बेसिकली। लेकिन आम्रपाली के केस में क्या होता है, क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, आम्रपाली के केस में क्या होता है, वो घट के हो जाता है तुमको, आपको two point five into two point five metre, यानी कि ये आप देख रहे हैं बहुत डेंस्ड वे में आपको सोइंग किया जा रहा है आम्रपाली का, आम्रपाली वेराइटी का, मैंगो का, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाता है आपका एग्जाम्पल एच डी पी, यानी कि H D P high density plant. तो ये आम्रपाली हो गया एच डी पी यानी हाई डेंसिटी प्लांट, यानी हाई डेंसिटी वेराइटी है मैंगो के। अगर आपसे पूछ ले कि भैया बताओ कि हाई डेंसिटी वेराइटी बताओ एक मैंगो की, आपको आम्रपाली पे टिक मारना होगा। जितनी भी सारी मैंगो की वेराइटी है ना, सबसे ज़्यादा हाई डेंसिटी जो पॉपुलेशन है, हाई डेंसिटी जो प्लांट है, वो आम्रपाली ही है, ठीक है। 2.5 मीटर इंटू 2.5 मीटर, इसका स्पेसिंग याद रखना, आपको पूछ सकता है। और नेक्स्ट है कोकोनट हमारा, कोकस न्यूकीफेरा। उसका सोइंग कैसे करते हैं, सीड नट से, ठीक है। और इसका टाइम सोइंग क्या है, मई टू जून। और स्पेसिंग की बात करें तो 7.5 point five into seven point five metre, ठीक है। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट पपाया की। तो पपाया है कैरिका पपाया, ठीक है। इसका सीड से करते हैं, पूछेगा नहीं क्योंकि सीड पूछ भी सकता है क्योंकि सबका अलग अलग है ना फ्रूट्स में, और वेजिटेबल में सबका एक हो जाता है, तो आप याद कर लेना बस। तो इसका जो टाइम ऑफ सोइंग है वो नहीं पूछेगा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। स्प्रिंग में भी हम उगा सकते हैं, इसका मानसून में भी उगा सकते हैं, ऑटम में भी उगा सकते हैं, तो इसलिए पूछेगा नहीं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका स्पेसिंग क्या होता है पपाया का, 1.8 point eight into one point eight metre. Next है हमारा गुआवा, गुआवा का सीडियम गुआजावा, ठीक है। इसका पूछ सकता है भैया, हमारा स्टूलिंग है, माउंड लेयरिंग है, इसका भी दो है, जैसा पोमेग्रेनेट, पोमेग्रेनेट के केस में दो था, कटिंग और एयर लेयरिंग, तो इसमें भी वही दो है, वही दो नहीं है मतलब इसमें भी दो है, स्टूलिंग आपका और माउंड लेयरिंग, ठीक है, आप पढ़ लेना। नेक्स्ट है आपका टाइम ऑफ सोइंग, तो वो फरवरी मार्च और अक्टूबर टू सितंबर। नेक्स्ट है आपका स्पेसिंग, स्पेसिंग कितना होता है, six point five into six point five metre. तो आपको ये समझ में आ गया। सेवन सात फ्रूट्स यहाँ पे हमने कवर किए हैं with botanical name, sowing time, sowing method और स्पेसिंग, ठीक है। अब बाकी बचे जो एप्पल, मैंडरिन जो भी है उसको देख लेते हैं। तो एप्पल का जो बॉटनिकल नेम होता है वो मालूस डोमेस्टिकस होता है, ठीक है। सील्ड बडिंग कुछ इंपॉर्टेंट आया, कुछ अलग सा आया, पूछ लेगा। Seed budding, sorry sealed budding, ठीक है, इसका मेथड ऑफ सोइंग। अब इसका जो है आपको जनवरी फरवरी, जनवरी टू फरवरी ये होता है, और इसका फोर इंटू Four metre four into four metre होता है, ठीक है। अब मैंडरीन और स्वीट ऑरेंज और कागजी लाइम, ये तीनों के तीनों क्या है? ये तीनों के तीनों आपको साइट्रस फ्रूट के एग्जाम्पल है। इसके एग्जाम्पल है साइट्रस फ्रूट के। अब यहाँ पे मैं आपको एक ट्रिक नहीं, आपको एक कॉमन सेंस वाली बात बताता हूँ कि आपको जो साइट्रस फ्रूट है ना, उसको आ, उसका जो सोइंग मेथड होगा आपका, उसका जो टाइम ऑफ सोइंग होगा और उसका जो स्पेसिंग होगा, वो तीनों का तीनों आपको सेम दिख रहा होगा, ठीक है। सीड से ये भी सोइंग होता है, एयर लेयरिंग से होता है, टी बडिंग से होता है। ये भी आपको सीड से होता है, एयर लेयरिंग से होता है, टी बडिंग से होता है। ये भी आपको सीड से होता है, एयर लेयरिंग से होता है, टी बडिंग से होता है। लो भैया तीनों का तीनों सेम है, इजी कर दिया मैंने। आपको एक याद करना है, तीनों याद हो जाएगा। इसका भी जून टू अगस्त होता है, जून टू अगस्त होता है, इसका भी जून टू अगस्त होता है। इसका भी छः इंटू छः मीटर होता है, छः इंटू छः मीटर, छः इंटू छः मीटर, कहाँ गया, हाँ छः इंटू छः मीटर, ठीक है। आपको बस एक याद करना है, आपको तीनों तीनों का तीनों याद हो जाएगा। कौन कौन? मैंडरीन, स्वीट ऑरेंज और कागजी लाइम, ठीक है। लेकिन लेकिन आपको इसका बॉटनिकल नेम याद करना पड़ेगा। सी फॉर यहाँ पे साइट्रस है, ठीक है, साइट्रस, यहाँ भी साइट्रस। तो citrus reticulata, citrus sinensis, citrus aurantifolia, क्या क्या एक बार फिर से देखना, citrus reticulata, citrus sinensis, citrus aurantifolia. तो ये हमारा फ्रूट का ये जो इंट्रोडक्शन पार्ट है, इंट्रोडक्टरी पार्ट है, वो ख़त्म हुआ। अब हम आगे बढ़ेंगे वेजिटेबल पे। वेजिटेबल पे आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे मैंने स्पेसिंग कहीं मेंशन नहीं की है, ठीक है। इसके पीछे का रीज़न ये है कि सारी मेहनत मैं ही नहीं करूँगा, है ना, कुछ मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी। स्पेसिंग आपका काम है, आप लिखो, उसका अपने नोट्स में कॉपी करो, कहीं से गूगल से करो, लेकिन हाँ याद हो जाना चाहिए। और अगर हो सके तो कमेंट में भी आप कमेंट कर देना कि भैया पोटैटो, टोमेटो, जो भी ब्रिंजल वगैरह, ओकरा वगैरह जो भी वेजिटेबल है उसके स्पेसिंग क्या है, ठीक है। अब आते हैं वेजिटेबल के ऊपर। वेजिटेबल, उसका बॉटनिकल नेम, उसका सोइंग मेथड, उसका स्पेसिंग, वो तो आपको लिखना है, ऑब्वियसली बात है। एंड नेक्स्ट उसका सीड रेट, ठीक है। यहाँ पे सीड रेट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है और फ्रूट में इंपॉर्टेंट नहीं होता है, क्योंकि बेसिकली जो सीड रेट वेजिटेबल में पूछ लेता है, ठीक है। तो देखते हैं, सबसे पहला पोटैटो, आपको सभी को बॉटनिकल में इसका याद होगा, बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, सोलेनम ट्यूबरोसम, फिर भी मैं बोल देता हूँ। अब इसका जो सोइंग मेथड है वो ट्यूबर से होता है, सबको पता है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि किस मेथड से होता है। ये तो ट्यूबर उसका सोइंग जो है सीड हो गया, सीड टाइप का हो गया ना। अब किस मेथड से होगा, उसका जो फील्ड प्रिपरेशन होगा किस मेथड से होगा, वो होगा रीज मेथड से, ठीक है।
रीज एंड फॉरो का आप नाम सुने होंगे ना, तो वही मेथड है बेसिकली। अब इसका जो स्पेसिंग है वो आप लिखोगे, ठीक है। और सीड रेट जो होता है वो twenty two twenty five quintal per hectare, इसमें कोई तोप वाली बात नहीं है, याद हो जाएगा, सिंपल सा रट लेना, जो भी करना होगा कर लेना। अब next topic, sorry next vegetable पे आते हैं, टोमेटो। सो इसका जो बॉटनिकल नेम होता है, आप कंफ्यूज मत होना, इसका दो botanical name, Solanum lycopersicon and Lycopersicon esculentum. क्या क्या फिर से देख लेते हैं, सोलैनम लाइकोपर्सिकन और फिर लाइकोपर्सिकन एस्कुलेंटम, ठीक है। और इसका सीड और नर्सरी, मैंने स्टार्टिंग में क्या बताया था कि अधिकतर जो most of the sorry most of the vegetable होते हैं ना, वो सीड से नर्सरी को होंगे, फिर हम ट्रांसप्लांट कराएंगे, ठीक है। आप ऐसे भी अपने सोसाइटी, अपने जो फील्ड होगा, आपका जो फार्म होगा, आपका जो खेत होगा, वहाँ पे आप देख सकते हो। या फिर आपने जहाँ से भी बीएससी की होगी वहाँ पे अगर प्रैक्टिकल कराया जाता होगा तो आप वहाँ पे देखे होंगे। तो जो जो आ, अलग सा दिखता है उसे मैं एक बार बता देता हूँ। जैकफ्रूट अलग सा दिखता है, सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग, क्योंकि इसका कोई छोटा छोटा प्लांट नहीं होता है। आपने देखा होगा कभी कटहल का पेड़ देखा होगा, कटहल का छोटा पौधा नहीं बोलते हैं, कटहल का पेड़ बोलते हैं। क्यों? क्योंकि वो बेसिकली वो बड़ा बड़ा होता है, ठीक है। तो सॉफ्टवुड ग्राफ्टिंग उसे बोलते हैं, मतलब सॉफ्टवुड ग्राफ्टिंग से उसका सोइंग करते हैं, प्रोपेगेशन जो होता है, ठीक है। और ओनियन का प्रोपेगेशन बल्ब मेथड से करते हैं, ठीक है। बल्ब होता है इसका, बल्ब को सोइंग करते हैं। तो वही है, ओनियन कुछ अलग सा दिखा, जैकफ्रूट आपको कुछ अलग सा दिखा, पोटैटो ट्यूबर्स वो कुछ अलग सा दिखा, बाकी सब वही है। Seed nursery transplant, seed nursery transplant वही आपको दिखेगा, ठीक है। अब कहाँ पे थे हम लोग? कैबेज पे। तो कैबेज का जो है ब्रासिका ओलेरेसिया वेराइटी कैपिटाटा, ठीक है, ये भी सीड नर्सरी ट्रांसप्लांट वही है। सीड स्पेसिंग जो है, सॉरी इसका सीड रेट कितना होता है, five hundred to seven fifty gram per hectare, यानी एक हेक्टेयर में इतना लगेगा सीड। अब बात करें तो जैकफ्रूट की, तो जैकफ्रूट बोले तो कटहल, ठीक है। इसका थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, इसका बॉटनिकल नेम आप बोलोगे, मेरे साथ बोलोगे आर्टोकार्पस, बोलना आर्टोकार्पस हेट्रोफाइलस, एक बार फिर से बोलना आर्टोकार्पस हेट्रोफाइलस, ठीक है, देख लेना। और सॉफ्ट वुड ग्राफ्टिंग इसका होता है। और ये जो बाकी बचा है ये तो आप आपको ही लिखना है, कमेंट करना है, जो भी है, ठीक है, नोट्स में कॉपी करना है। नेक्स्ट है ओनियन। ओनियन क्या है? एलियम सेपा, इसका बॉटनिकल नेम हो जाता है ओलियम, सॉरी एलियम सेपा, ठीक है। और इसका बल्ब होता है, क्या होता है? बल्ब, सोइंग मेथड। अब जो है seven fifty two thousand bulb लगता है आपको एक हेक्टेयर में। कितना लगता है? Seven fifty two thousand bulbs.
अब बात करते हैं चिली मिर्च, ठीक है, कैप्सिकम एनम, क्या होता है कैप्सिकम एनम, इसका भी वही है सीड नर्सरी ट्रांसप्लांट, और इसका जो सीड रेट है one two one point five K G per hectare, ठीक है। अब ब्रिंजल, ब्रिंजल क्या, सोलेनम मेलुंगेना, इसका भी सीड नर्सरी वही है, और इसका जो 200 ग्राम पर हेक्टेयर इसका ये सीड रेट है। अब बात कर लेते हैं ओकरा, भिंडी, लेडी फिंगर, इसका भी थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है नाम पढ़ना, फिर से पढ़ोगे मेरे साथ ही, एबेल मॉस्कस बोलना, एबेल मॉस्कस एस्कुलेंटस, ठीक है, एबेल मॉस्कस एस्कुलेंटस, याद हो गया। अब इसका जो है सीड है, इसका भी सीड है, नर्सरी है, वही वही फलाना ढिमकाना, वही इन लोग का चोचला है, सबका एक ही है, कुछ कुछ अलग है, तो वो याद कर लेना, दिमाग में घुसा लेना, ठीक है। अब इसका सीड रेट है वो कितना है, twelve to fifteen K G per hectare, ठीक है। ये हमारा हुआ ख़त्म क्या, इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है वो। अब हम आएंगे आपके वैरायटीज़ के ऊपर, मोस्ट इम्पॉर्टेंट वैरायटीज। वैरायटीज आपको पूछ ली जाएगी, कोई भी वैरायटी आपको दे दी जाएगी, बोलेगा भैया पढ़ के आए हो ना, बताओ किस फ्रूट की वैरायटी है, किस क्रॉप की वैरायटी है, किस पर्टिकुलर वेजिटेबल की वैरायटी है, आपको बताना पड़ेगा, टिक मारना पड़ेगा। तो देख लेते हैं एक एक करके, ठीक है। सब इंपॉर्टेंट वैरायटी हमने लिखी है, तो इसमें से बहुतों का नाम आपको पता होगा, याद होगा, जो नहीं याद होगा उसको आप रट लेना या फिर याद कर लेना, ठीक है। मैंगो, मैंगो का आपको पता होगा अल्फोंसो होता है, आम्रपाली होता है, नीलम होता है, बॉम्बे ग्रीन है, फिर रत्ना है, फिर अंबिका है, वाह वाह। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, और सबसे इम्पॉर्टेंट वही होता, सॉरी, सबसे इम्पॉर्टेंट वो हो जाता है फ्रेंड्स जो कि कुछ उसका अलग फीचर रहता है, ठीक है, उसका कुछ अलग कैरेक्टरिस्टिक्स, कुछ अलग इंपॉर्टेंस उसका रहता है, कुछ अलग अगर उसमें बात दिखती है तो क्वेश्चन वहाँ से उठा लिया जाता है। मैं बार बार आपको ये बात सिखा रहा हूँ, बोल रहा हूँ, दिमाग में घुसा लो, ठीक। तो आम्रपाली, आम्रपाली जो है इरेगुलर वेराइटी हो जाती है। इरेगुलर वेराइटी अगर आपको बोले कि इरेगुलर वेराइटी मैंगो का कोई इरेगुलर वेराइटी के नाम बताओ तो आपको आम्रपाली पे टिक मारना पड़ेगा, ठीक है। और अगर कोई बोले एच डी पी यानी कि हाई डेंसिटी प्लांट या फिर हाई डेंसिटी वैरायटी का नाम बताओ मैंगो का, वो भी आम्रपाली हो जाता है। यानी कि यहाँ पे आम्रपाली एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हो जाता है, इंपॉर्टेंट वैरायटी हो जाता है, इसलिए आम्रपाली को आप ध्यान में रखना, ठीक है। अगर बनाना की बात करें तो रस्थली, होंडा, वो होंडा बाइक नहीं, होंडा यहाँ पे वैरायटी का नाम है, फिर चंपा, ठीक है, चंपा चमेली।
सॉरी गाइस, चंपा चमेली वैरायटी का नाम नहीं, ये मत याद कर लेना, बहुत तो ये भी याद कर लेगा, चंपा चमेली में बताया है, ठीक है। तो चंपा है केवल नाम। अब बात करते हैं साइट्रस। साइट्रस में आपका तीन पढ़ना था ना, कौन कौन सा? मैंडरिन था, लाइम था, स्वीट ऑरेंज वगैरह था, ठीक। तो अब देखो, तो एक वैरायटी है चक्राधार। चक्राधार कैसी वैरायटी है? सीडलेस लाइम है। आपने नींबू देखा होगा, नींबू काटा होगा तो उसमें से दो तीन बिया निकल जाता होगा, सीड निकल जाता होगा। तो चक्राधार अगर आप वैरायटी काटोगे तो मतलब नींबू काटोगे, चक्राधार वैरायटी के नींबू अगर काटोगे तो उसमें सीड नहीं निकलेगा, क्योंकि दैट इज़ सीडलेस लाइम, उसमें सीड होता ही नहीं है, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि भैया सीडलेस लाइम का एक एग्जांपल बताओ, एक वैरायटी बताओ, तो आपको चक्राधार पे टिक मारना पड़ेगा। अब है स्वीट ऑरेंज की एक वैरायटी पाइनएप्पल। पाइनएप्पल उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने इसीलिए यहाँ पे मेंशन, क्योंकि एग्जाम में जो होता है ना, प्रेशराइज हो जाता है दिमाग, तो क्या होता है, क्वेश्चन कुछ और बोलता है, समझता आदमी कुछ और है। फॉर एग्जाम्पल अगर बोलता है क्वेश्चन कि pineapple is a variety of dash, यानी यहाँ पे पूछ क्या रहा है, पाइनएप्पल किसकी वैरायटी है, यानी पाइनएप्पल एक वैरायटी है, किस क्रॉप की वैरायटी है वो पूछ रहा है। लेकिन जल्दीबाजी में क्या होता है, प्रेशराइज हो जाता है दिमाग, उसके चक्कर में जल्दीबाजी होने लगता है, ठीक है। तो उसमें क्या करता है आदमी, सोचना लगता है कि भाई पाइनएप्पल का वैरायटी को पूछ रहा है, ठीक है, लेकिन पूछा कुछ और है, समझ कुछ और रहे है। तो वही है कि क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना फ्रेंड्स, और आंसर आपको ऑटोमेटिक अगर पता होगा तो सही हो जाएगा, नहीं तो पता होते हुए कहीं बहुत सारा क्वेश्चन गलत हो जाता है, फिर घर पे आके बोलते हो कि भैया क्या हो गया। तो छोड़ो। नेक्स्ट है किन्नो। जैसे आम्रपाली क्या है, एक हाई डेंसिटी, अ, प्लांट है मैंगो की, वैसे ही एच डी पी मतलब कि सॉरी मैंडरिन की एक हाई डेंसिटी अगर, अ, वैरायटी पूछे तो किन्नो, ठीक है। किन्नो कैसी वैरायटी है, हाई डेंसिटी प्लांट है, यानी हाई डेंसिटी वैरायटी है किसकी, मैंडरिन की। और स्पेशली ये और इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये एक आपको क्रॉस वैरायटी भी है, ठीक है। किसके किसके बीच के क्रॉस है, आपको किंग एक वैरायटी मिलेगा, आपको विलो लीफ एक वैरायटी मिलेगा मैंडरिन का, तो इन दोनों के बीच का क्रॉस है आपको किन्नो, ठीक है। कौन कौन सा एक बार फिर से देख लेते हैं, चक्राधार पाइन एप्पल किन्नो, एक सीडलेस लाइम है, एक स्वीट ऑरेंज है, एक मैंडरिन का क्रॉस वैरायटी है, ऊपर से वो हाई डेंसिटी प्लांट है, ठीक है। अब पपाया का देख लेते हैं, पूसा नन्हा और पूसा जायंट, ये दो इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। अब पपाया में आपने पढ़ा होगा कि पपाइन नाम का एंजाइम ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है, और सबसे ज़्यादा किस वैरायटी में पाया जाता है, सी ओ फाइव, याद रखना सी ओ फाइव में पपाइन रिच वैरायटी है सी ओ फाइव। तो आपको अगर पूछे कि भाई पपाइन रिच वैरायटी का नाम बताओ पपाया का, तो वो हो जाएगा सी ओ फाइव, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं गुआवा। गुआवा हाँ गुआवा। अब गुआवा को पढ़ने से पहले आपको कुछ आ, ये बता देता हूँ कि गुआवा को अगर काटोगे, जैसे मैंने बताया था कि लाइम को काटोगे तो सीड निकलेगा ना, तो सेम टू सेम वैसे ही अगर किसी भी अमरूद को काटोगे तो उसका जो गुदा होता है, उसका जो फ्लेश होता है, उसका कलर आपको पता चलता है। बहुतों का कलर आपको पिंकिश दिखेगा, बहुतों का कलर आपको रेडिश दिखेगा, बहुतों का कलर आपको वाइटिश दिखेगा, ठीक है। तो वैसे वैसे आपको पूछ लेता है वैरायटी का नाम। तो पिंक फ्लेश यानी जिसका जो गुदा है, मतलब कि जिसको काटने के बाद जो गुदा दिखा है, मतलब जो फ्लेश दिखा है जिसको हम लोग खाते हैं, वो पिंक, पिंक कलर का होता है, ठीक है। उसका नाम है ललित। अब है एक सीडलेस वैरायटी, ठीक है, सीडलेस वैरायटी बेहद। एक है रेड फ्लेश, यानी कि जब काटोगे तो ल-, ललित में क्या दिखा था, ललित में आपको दिखा था पिंक फ्लेश, ठीक है। अब जो रेड फ्लेश का एक वैरायटी हुआ हफ्सी, H A F S I. फिर से देख लेते हैं, ललित, बेहद, हफ्सी, ठीक है। मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा कचरा कर दिया है फ्रेंड्स, तो अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए होगी तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। गूगल ड्राइव का लिंक मैंने दे रखा है। और, और अगर आपको वहाँ से नहीं डाउनलोड हो रहा है, ठीक है, वैसे तो डाउनलोड हो जाएगा, अगर बाय द वे नहीं हो रहा है तो आप मेरे चैनल पे, यानी कि व्हाट्सएप ग्रुप के चैनल पे और telegram ग्रुप के चैनल पे आप ज्वाइन हो सकते हैं, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कंटिन्यू करते हैं। तो अब ये ख़त्म हुआ क्या? हाँ, फ्रूट ख़त्म हो गया ना। तो अब आएंगे हम वेजिटेबल के ऊपर, टोमेटो, ठीक है। टोमेटो का जो वैरायटी है वो पूसा रूबी, पूसा रबी, पूसा रूबी जो भी है, Payur one, P K M one, C O T H one, कोथना है, सी ओ टी एच है, ठीक है, कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ है। फिर पूसा उपहार, पूसा सदाबहार, सॉरी सदाबहार, पूसा रोहिणी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना। फिर से एक बार देख लेते हैं, Pusa Ruby, Payur one, P K M one, C O T H one, Pusa Uphaar, Pusa Sadabahar, Pusa Rohini, ठीक है। अब है पोटैटो। पोटैटो का क्या है, कुफ, के फॉर कुफरी, आपको तो पता ही होगा, कुफरी अशोका, कुफरी जवाहर, कुफरी नौताल, कुफरी चमत्कार, कुफरी बादशाह, कुफरी मेघा, कुफरी सिंदूरी, ठीक है। ये बेसिकली इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वैरायटीज है आपकी। नेक्स्ट है आपका कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर क्या है, पूसा कात, मतलब कि वही गोभी, हाँ, इसका वैरायटी है पूसा कातकी, पूसा हिमज्योति, वाइट फ्लेस्क, कुछ अलग सा नाम है, लग रहा है पेस्ट इंसेक्ट है, तो याद रखना इसे, ठीक है। नाथ उज्ज्वला, नाथ श्वेता, पूसा स्नोबॉल के वन।
ये इंपॉर्टेंट हो जाता है वाई, क्योंकि ये ब्लैक रॉट और कर्ड डिजीज जो होता है ना उससे रेसिस्टेंट होता है, ठीक है। तो आपको पूछ लेगा भैया बताओ कॉलीफ्लावर का ऐसा वैरायटी जो कि ब्लैक रॉट और कर्ड, दही वाला कर्ड नहीं, कर्ड डिजीज है, उससे रेसिस्टेंट कौन सा वैरायटी है भैया बताओ हमें। तो पूसा स्नोबॉल के वन, ठीक है। अब कैबेज की देख लेते हैं, golden acre, pride of India, Pusa drumhead, Pusa Mukta, फिर एक्लिप्स। एक्लिप्स कुछ अलग सा नाम है, एक्लिप्स का मतलब तो कुछ और ही होता है, तो एक्लिप्स कुछ अलग सा नाम है, तो इसे आप ध्यान रख लेना, ठीक है। हम बात करते हैं ओकरा। ओकरा यानी कि भिंडी, लेडी फिंगर, तो इसका होगा आधुनिक आपका पंचाली, द्रौपदी वाला पंचाली नहीं, पंचाली वैरायटी है, पूसा मखमली और सुप्रिया और हिसार बरसाती, ठीक है। हिसार आपको जगह का भी नाम है। तो अब आते हैं आपको चिली मिर्च, अर्के अबीर, पूसा सदाबहार, याद रखना पूसा सदाबहार किसी और का भी वैरायटी है, ठीक है। Bhaskar M D you one. अब देखो यहाँ पे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फीचर दिए रखे हैं, दे रखे हैं, उसको आप याद कर लेना। जैसे कलर एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपको पूछ दे, कलर एक्सट्रैक्ट करने के लिए कौन सा चिली का वैरायटी आपको चाहिए होगा, तो अर्के अब्बीर, ठीक है। अगर आपसे पूछ दे कि लीफ कर्ल जो होता है, यानी कि उसका लीफ मुड़ जाता है, कर्ल हो जाता है, कर्ली हो जाता है, उससे रेसिस्टेंट कौन सा वैरायटी है आपको, तो पूसा सदाबहार, ठीक है। एक आपने सुना होगा म्यूटेंट वैरायटी करके, तो म्यूटेंट वैरायटी चिली की कौन सी म्यूटेंट वैरायटी है, M D you one, okay. अब आ जाते हैं ब्रिंजल के ऊपर, तो पूसा उत्तम, पूसा अनुपम, पंत सम्राट, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बैक्टीरियल विल्ट से रेसिस्टेंट है, ठीक है। अब है अर्कासील, ये लिटिल लीफ से रेसिस्टेंट है। अब है अन्नामलाई, ये जो एक इंपॉर्टेंट डेंजरस पेस्ट है, मतलब इंसेक्ट पेस्ट है, एफिड है ना, उससे रेसिस्टेंट है ब्रिंजल की ये वैरायटी। ब्रिंजल की वैरायटी एक बार फिर से देख लेते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट हो जाता है। नीचे का तीनों, पंत सम्राट, अर्कासील और अन्नामलाई। अन्नामलाई आपको पहाड़ी भी है, रेंज भी है नीचे साउथ एरिया में, ठीक है। तो ब्रिंजल वहाँ अन्नामलाई हो गया। अब जो है हर्बिसाइड के ऊपर हम कुछ देर बाद में आएंगे, तो हाँ।
हर्बिसाइड भी पढ़ाऊंगा फ्रेंड्स, टेंशन मत लो। अब बात कर लेते हैं पिगमेंट्स के बारे में, ठीक है। यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा खींचे जाते हैं क्वेश्चन यहाँ से, ठीक है। ये, ये रेड जोन है ये सब टॉपिक। अब जो है आपने सुना होगा ना कि पपाया का येलो कलर जो होता है किसके कारण होता है। अब रेडनेस जो होता है एप्पल का, एप्पल जो लाल कलर का होता है क्यों होता है, टोमेटो लाल कलर का होता है क्यों होता है, चिल्ली में कड़कपन होता है मतलब पंजेंसी होती है क्यों होती है, ठीक है, टर्मेरिक येलो क्यों होता है, वो सब कि मतलब कि कोई ना कोई पिगमेंट के कारण ही ये सारी चीज़ें आपको agriculture में देखने को मिलता है। कोई चीज़ हरा क्यों होता है, ठीक है, कोई चीज़ लाल क्यों होता है, कोई चीज़ में किसी आपको पर्टिकुलर वेजिटेबल फ्रूट में आपको खाने से जैसे पीपर वगैरह आपको तीतापन जैसा मतलब कि आपको कड़वाहट जैसा लगेगा, ठीक है, वो पंजेंसी टाइप का क्यों होता है, किस पिगमेंट के कारण होता है, तो वो सब आपको बेसिकली पढ़ना है। तो स्टार्ट करें। तो जो पपाया का जो येलो कलर होता है, देखो भाई मेरा पेन भी येलो कलर का चल रहा है, वाह। तो पपाया का जो येलो कलर होता है वो किस पिगमेंट के कारण होता है? कैरिका, कैरिका ज़ैंथिन, कैरिका ज़ैंथिन ना फ्रेंड्स, कैरिका ज़ैंथिन, ठीक है, याद कर लेना। Yellow colour in papaya is due to which pigment? Caricaxanthin, ठीक है। फिर है रेडनेस, एप्पल का जो लाल कलर होता है रेडनेस, वो क्यों होता है? एंथोसाइनिन के कारण, ठीक है, पिगमेंट का नाम है एंथोसाइनिन। अब है रेड कलर इन टोमेटो, इसका तो आज भाव ही कुछ अलग है, भाव बढ़ गया बेचारे का। तो लाइको तो लाइकोपिन आप भी खाया करो, आपका भी भाव बढ़ जाएगा। तो red colour in chilli, chilli जो लाल कलर का हो जाता है वो क्यों होता है, क्यों होता है? कैपेसिंथिन के कारण। क्यों होता है? कैपेसिंथिन के कारण। अब जो चिली में पज, सॉरी पंजेंसी जो होता है, जो तीखापन होता है, कैप्साइसिन, ठीक है, कैप्साइसिन, इसके कारण। फिर ऑरेंज कलर जो कैरेट का ऑरेंज कलर होता है वो क्या होता है? कैरोटीन के कारण, ये तो आपको पता ही होगा। अब जो टर्मरिक का जो पीला कलर होता है यानी येलो कलर, वो क्या होता है? कुरकुमिन, ठीक है। अब बिटर गार्ड, इसका जो बिटरनेस होता है ये क्या होता है? मेमोडिकोसाइट, ठीक है, क्या होता है? मेमोडिकोसाइट। अब बिटरनेस इन कुकुम्बर, अब जो कुकुम्बर होता है उसमें बिटरनेस क्या होता है? कुकुरबिटासिन के कारण, ठीक है। अब ओनियन में रेड कलर होता है, ओनियन में रेड कलर क्यों होता है? एंथोसाइनिन के कारण। यहाँ पे कंफ्यूज मत होना फ्रेंड्स, ओनियन में पंजेंसी का कुछ और कारण है, कोई और पिगमेंट है, और रेड कलर का कोई और पिगमेंट है। और फिर आपको चिली में भी दो देखने को मिलेगा, चिली का रेड कलर, चिली का पंजेंसी। यहाँ पे अक्सर लोग आपको कंफ्यूज देखने को मिलेंगे, ठीक है। एक कैपेसिंथिन है, एक, एक है कैपेसेसिन, ठीक है, तो दोनों अलग है। अब ओनियन का जो रेड कलर है वो आपको एंथोसाइनिन से मिलेगा, ठीक है। और जो पंजेंसी है तो वो किससे मिलेगा? अलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड। याद रखना फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब जो ग्रीन कलर होता है पोटैटो का, वो क्यों होता है? सोलानिन के कारण। क्यों होता है? सोलानिन के कारण। अब जो रेडिश मूली, मूली का जो पंजेंसी होता है वो आइसोसाइनेट होता है, ठीक है, आइसोसाइनेट। अब जो पीपल में पंजेंसी होता है वो किसके कारण होता है? ओलियोरेसिन के कारण। किसके कारण? ओलियोरेसिन के कारण, ठीक है। तो पिगमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आपको हर बार आपको देखने को मिलेगा, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। One of the most red list में टॉपिक ये मैं डालना चाहूँगा कि आपको ये पूरा दिमाग में रखना ही रखना है भैया, ठीक है। यहाँ से कहीं से भी आपको पूछ लेगा, कैसे भी करके क्वेश्चन पूछ लेगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स अब टॉपिक आया है हमारे पास क्लासिफिकेशन ऑफ फ्रूट्स, ठीक है। अब यहाँ से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन उठा के फेंक देता है एग्जाम में, लो भैया बनाओ। तो फ्रूट से भी बहुत, मतलब कि फ्रूट के क्लासिफिकेशन से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, देखने को मिलता है हर साल, ठीक है, एवरी ईयर। तो देख लेते हैं इसके क्लासिफिकेशन को पहले पढ़ते हैं, फिर समझेंगे किस टाइप का क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो तीन बेसिस पे बेसिकली यहाँ पे मैंने क्लासीफाई किया हुआ है। पहला राइपेनिंग के बेसिस पे, यानी पकने के बेसिस पे। राइपेनिंग का मतलब होता है पक जाना, ठीक है। उसके बेसिस पे दो होता है, एक क्लाइमेट्रिक, दूसरा नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट, है ना। तो क्लाइमेट्रिक का मतलब क्या हुआ है, लिखा हुआ है यहाँ पे पिकिंग बिफोर राइपेनिंग, मतलब कि राइपेनिंग होने से पहले, पकने से पहले हम उसे तोड़ लेते हैं। इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स कि यानी जब कच्चा है, जब रॉ है, तो उसे हम तोड़ के रख लिए, यानी कि तोड़ने के बाद वो पकेगा, ध्यान रखना, ठीक है। ये कंसेप्ट से भी उठा के क्वेश्चन दे सकता है, ठीक है। आपको डेफिनेशन दे देगा, बोलेगा भैया ये किस टाइप का फ्रूट है, है ना। जैसे दे देगा picking before ripening is called, चार ऑप्शन दे देगा, climacteric fruit, non climacteric fruit, berry fruit, none of the above, ठीक है। आपको क्लाइमेट्रिक पे टिक मारना पड़ेगा। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता है, अभी पूछ भी सकता है। अब इसका एग्जाम्पल सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है, एग्जाम्पल से भी क्वेश्चन बनता है, बताऊंगा कैसे। तो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, मैंगो, गुआवा, बनाना, ठीक है। अब मैंगो, गुआवा, बनाना, अब पूछ लेगा कैसे कि मैंगो, अब बोल देगा भैया बताओ mango is dash type of fruit, ठीक है। क्लाइमेट्रिक ऑप्शन देगा, नॉन क्लाइमेट्रिक देगा, और भी बहुत सारे ऑप्शन देगा। फिर एक ऑप्शन देगा आपको option number E, none of these, ठीक है। तो आपको मारना पड़ेगा किसमें, क्लाइमेट्रिक पे, क्योंकि ये क्लाइमेट्रिक पे आ रहा है, ठीक है। यानी कि क्लाइमेट्रिक का मतलब क्या हुआ कि पकने से पहले ही मैंने उसे तोड़ लिया।
अब नॉन क्लाइमेट्रिक क्या होता है कि नॉन क्लाइमेट्रिक का मतलब पिकिंग आफ्टर राइपनिंग, पक जाएगा तभी हम तोड़ेंगे भैया। नहीं, क्यों? क्योंकि तोड़ने के बाद वो पकना नहीं चाहेगा, वो पकेगा नहीं। जैसे कि लीची, लीची कभी आपने कच्चे में तोड़ा है? जब लीची कच्चा रहता है, हरा रहता है, कभी आपने तोड़ा है? नहीं तोड़ा है। लेकिन मैंगो को आपने पक्का तोड़ा होगा, ठीक है, लीची को आपने नहीं तोड़ा होगा क्योंकि वो पक जाएगा तभी हम तोड़ेंगे, यानी पिकिंग आफ्टर राइपनिंग, राइपनिंग हो जाएगा यानी जब पक जाएगा तभी हम तोड़ेंगे। तो एग्जाम्पल हो जाता है लीची, साइट्रस, ठीक है, पोमेग्रेनेट। अनार को भी आप कभी ये नहीं देखोगे कि कच्चा अनार कभी मार्केट में बिकता हो, ठीक है, वो नॉन क्लाइमेट्रिक हुआ। आपको कोई भी एक पर्टिकुलर फ्रूट का नाम दे देगा, बोलेगा भैया ये कौन सा फ्रूट है, किस टाइप का फ्रूट है बताओ, नॉन क्लाइमेट्रिक है, क्लाइमेट्रिक है, किस टाइप का फ्रूट है हमें बताओ, ठीक है। तो आपको पता चल गया बेस्ड ऑन राइपनिंग कैसे, अ, उसका कंसेप्ट और कैसे क्वेश्चन आता है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है बेस्ड ऑन फ्रूट टाइप। अब यहाँ से भी अक्सर क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो जितना भी ये है ना, मतलब कि बनाना हुआ, जितने भी पर्टिकुलर, अ, आपको फ्रूट्स वगैरह हो गए, तो सबके फ्रूट टाइप कुछ ना कुछ होते हैं, ठीक है, कुछ ना कुछ होते हैं। तो उसको देख लेते हैं। सबसे पहला फ्रूट टाइप है बेरी, ठीक है, इसका एग्जाम्पल है पपाया, आपका बनाना, आपका ग्रेप्स, आपका गुआवा। आपका पूछ लेगा गुआवा जो है उसका फ्रूट टाइप क्या है, चार ऑप्शन दे देगा, बेरी, ड्रूप यानी कि स्टोन, पोम और नट, ठीक है। तो आपको लगाना पड़ेगा बेरी पे टिक। तो आपको कोई एक एग्जाम्पल दे देगा, कोई एक फ्रूट का नाम दे देगा, बोलेगा भैया इसका फ्रूट टाइप क्या होगा, या फिर कोई एक फ्रूट टाइप दे देगा, बोलेगा भाई इन चारों फ्रू-, अ, फ्रूट में से किसका फ्रूट टाइप ये होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर दे देगा berry is a fruit type of which crop या फिर विच फ्रूट, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको इन चारों पे अगर आ गया ऑप्शन तो इन चारों पे टिक मारना पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल ऑप्शन देता है, पहला ऑप्शन है पपाया, दूसरा है मैंगो, तीसरा है कोकोनट, चौथा है जामुन। तो आपको किस पे टिक मारना पड़ेगा, आपको पपाया पे टिक मारना पड़ेगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट है ड्रूप। ड्रूप को हम स्टोन भी बोलते हैं। इसका मैंगो होता है, कोकोनट है और जामुन है, ठीक है, तीनों होता है मैंगो, कोकोनट, जामुन, याद रखना। फिर पोम, पोम हो गया एप्पल, सेब। नेक्स्ट है नट, नट का हो गया लीची, कैसियो, काजू। नेक्स्ट है कैप्सूल। कैप्सूल कौन कौन हो गया, ओकरा, आंवला, ठीक है, याद रखना है कैप्सूल का कौन सा है एग्जाम्पल, ओकरा, सॉरी ओकरा और आंवला, है ना। फिर सोरोसिस, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये कुछ अलग सा नाम है इसका, याद रखना। जिसको जिसको मैं स्टार मार्क कर रहा हूँ वो दिमाग में डाटा होना चाहिए, ठीक है। पाइनएप्पल, मलबेरी, जैकफ्रूट, इससे प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन भी आया था। जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा ना तो आपको पता चल जाएगा कैसे कैसे पढ़ा रहा हूँ, कैसे कैसे वो चीज़ें आएंगी या फिर कैसे कैसे वो क्वेश्चंस आएंगे, कैसे कैसे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं और फिर कैसे कैसे प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए थे।
तो नेक्स्ट है हमारा कौन सा क्लासिफिकेशन, एडिबल पार्ट्स के बेसिस पे क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो एडि हर एक आपको फ्रूट वेजिटेबल का एडिबल पार्ट अपना होता है। किसी का हम लोग फ्लेश खाते हैं यानी कि गुदा खाते हैं, ठीक है, किसी का हम लोग बीज खाते हैं, है ना, किसी का हम लोग थैलेमस खाते हैं, किसी का हम लोग छिलका खाते हैं, यानी कि उस बेसिस पे एडिबल पार्ट के बेसिस पे आपको देखने को मिलेगा क्वेश्चंस। जैसे कि फॉर एग्जांपल पहला है पेरिकार्प। पेरिकार्प किसका एडिबल पार्ट है? बेर का, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे पूरा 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 डिस्क्राइब नहीं करने बैठ जाऊंगा कि पेरिकार्प क्या होता है, मेसोकार्प क्या होता है, इंडोस्पर्म क्या होता है, थैलेमस क्या होता है। एग्जाम में कोई कुछ नहीं पूछेगा, सिंपल पूछेगा भाई पेरिकार्प किसका एग्जाम्पल है, या फिर बेर का जो एडिबल पार्ट है वो कौन सा खाते हैं, तो आपको पेरिकार्प बेर मारना पड़ेगा, ठीक, दैट्स इट, सिंपल है, ठीक है। आपको अगर यहाँ पे मैं बताने बैठ गया, बता तो दूंगा, लेकिन बताने अगर बैठ गया तो पूरा का पूरा वीडियो जो है चार पाँच घंटे का पूरा का पूरा लंबा हो जाएगा। आप भी देखना नहीं चाहोगे, मैं भी अपलोड करना नहीं चाहूँगा, ठीक है। तो है मेसोकार्प। नेक्स्ट है मेसोकार्प। मेसोकार्प का हो गया पपाया और आपका मैंगो। नेक्स्ट है इंडोस्पर्म। इंडोस्पर्म क्या हो गया? कोकोनट, ठीक है। इंडोस्पर्म का क्या हुआ? कोकोनट। अब है थैलेमस। थैलेमस का एग्जांपल क्या हुआ? एप्पल, स्ट्रॉबेरी। अब आपको क्वेश्चन कैसे देखने को मिलेगा कि भैया स्ट्रॉबेरी का एडिबल पार्ट बताओ, या फिर थैलेमस जो है एडिबल पार्ट किसका है, वो इस दो टाइप से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, या फिर मिलता ही है, देखने को मिल सकता है क्या। अब प्लेसेंटा, प्लेसेंटा किसका एडिबल पार्ट हुआ? प्लेसेंटा जो हुआ बेल का एडिबल पार्ट हुआ, किसका? बेल का। अब है फ्लेसी एरिल। फ्लेसी एरिल जो है वो लीची का हुआ, ठीक है, सॉरी गाइस, हाँ, तो लीची का हुआ कौन? फ्लेसी एरिल, ठीक है। अब है juicy seed coat. Juicy seed coat क्या किसका है? पोमेग्रेनेट का है, किसका है? पोमेग्रेनेट। अब है जूसी प्लेसेंटा हेयर, फिर साइट्रस का है, ठीक है, ये किसका है? साइट्रस का। अब फिग एक लास्ट बच जाता है इंपॉर्टेंट, तो वो हो जाता है फ्लेसी रेसेप्टिकल्स। तो ये बेसिकली हो गया आपका इडिबल पार्ट के बेस, बेसिस पे क्वेश्चंस ऐसे आते हैं और ऐसे आपको पढ़ना है। पेरिकार्प किसका एग्जांपल, मतलब सॉरी पेरिकार्प किसका एडिबल पार्ट है? आपको बेर का, ठीक है। पपाया मैंगो का कौन सा एडिबल पार्ट है? आपको मेसोकार्प, ठीक है। ये सब आपको देखने को मिलेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्रॉस वैरायटी। कुछ इंपॉर्टेंट क्रॉस वैरायटी है। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आ, बताना भूल गया कि मैंने सारी क्रॉप आ, मैंने सभी क्रॉप के क्रॉस वैरायटीज नहीं लिखी है। अब मैं आपको वीडियो बना बना के डाल दूंगा एक एक मिनट के सीरीज में भी, या फिर अलग से वीडियो बना के डाल दूंगा कि कौन कौन सा क्रॉस वैरायटी इंपॉर्टेंट है।
तो यहाँ पे बस दो ही याद कर लो और जो भी बचा होगा वो मैं लास्ट में आपको कवर करा दूंगा। तो रत्ना हो गई मैंगो की, है ना, फिर आम्रपाली हो गई मैंगो की। आम्रपाली भी एक क्रॉस वैरायटी है, याद रखना, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लेगा। यहाँ पे आम्रपाली से तीन क्वेश्चन आया, एक हाई डेंसिटी प्लांट का, ठीक है, एक इरेगुलर वैरायटी का, एक आम्रपाली मैंगो, मैंगो की वैरायटी है वो भी हो गया। और चौथा क्वेश्चन किसका क्रॉस है भैया, किस दो आ, मैंगो के वैरायटी का क्रॉस है आपको, दशहरी और नीलम, किसका, दशहरी और नीलम, ठीक है। और फिर आपको रत्ना किसका क्रॉस है, नीलम और अल्फोंसो, ठीक है। इसको याद करने की ट्रिक भी मैंने यहाँ पे लिख दी है, आर एन ए और डी एन ए, ठीक है। यहाँ पे देखो D for Dasheri, N for Neelam, A for Amrapali, D N A, R N A, R for Ratna, N for Neelam, A for Alphonso, ठीक है। ये याद कर लेना। ये दो मुझे आ, मैंगो की इंपॉर्टेंट वैरायटी लगी, और भी जो भी इंपॉर्टेंट वैरायटी लगेगी मैं आपको अलग से वीडियो बनाकर डाल दूंगा, ठीक है। तो उसके लिए परेशान मत होना। तो फिर नेक्स्ट देखते हैं, अब हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था फ्रूट्स का जो एडिबल पार्ट था उसके बारे में। अब हम पढ़ेंगे वेजिटेबल का कौन कौन सा एडिबल पार्ट होता है उसके बारे में, ठीक है। तो वेजिटेबल का कौन कौन सा एडिबल पार्ट होता है देख लेते हैं। ओनियन का होता है बल्ब, हम लोग किसको खाते हैं, बल्ब को खाते हैं, ठीक है। फिर गार्लिक का क्या होता है, गार्लिक का होता है क्लॉप्स, ठीक है, गार्लिक का क्या होता है, क्लॉप्स। नेक्स्ट हमारा स्वीट पोटैटो और फिर सॉरी पोटैटो, पपाया नहीं पोटैटो, इसका होता है ट्यूबर, ठीक है। अब कैबेज, कैबेज का क्या होगा, कैबेज का हम लोग क्या खाते हैं, हेड, उसका जो मुंडी होता है उसे। फिर कॉलीफ्लावर, कॉलीफ्लावर का हम लोग क्या खाते हैं, कर्ड, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रूट, फ्रूट है, फ्रूट जो है बहुत सारे वेजिटेबल का हम लोग फ्रूट खाते हैं, जैसे कुकुम्बर हो गया, बीटर गार्ड हो गया, ठीक है, बॉटल गार्ड हो गया, आपको पंपकिन हो गया, आपको वाटरमेलन हो गया, आपको ओकरा हो गया, आपको टोमेटो हो गया, आपका ब्रिंजल हो गया, आपका चिली हो गया, ठीक है। इस सब का क्या हम लोग एडिबल, मतलब कि क्या हम लोग एडिबल पार्ट इसका यूज करते हैं, खाते हैं। इसका एडिबल पार्ट बेसिकली क्या खाते हैं हम लोग, फ्रूट खाते हैं, ठीक है। तो cucumber, bitter gourd, bottle gourd, pumpkin, watermelon, ठीक है, इसका हम लोग क्या खाते हैं, फ्रूट, फ्रूट उसका एडिबल पार्ट है। अब बात करते हैं पॉड, ठीक है। पॉड का क्या है, पी है, आपका फ्रेंच बीन है, आपका काउपी है, ठीक है, ये मेन तीन है। और फिर है कैरोट, टर्निप और रेडिश, इसका क्या है, रूट, ठीक है, इसका हम लोग बेसिकली रूट खाते हैं। फिर से देखना है क्या, ओनियन का बल्ब, आपको गार्लिक का क्लॉब, स्वीट पोटैटो, पोटैटो का ट्यूबर, कैबेज का हेड, कॉलीफ्लावर का कर्ड, और इन सारे, इन सभी का फ्रूट किसका, cucumber, bitter gourd, bottle gourd, pumpkin, watermelon, okra, tomato, brinjal, chilli, इस सब का फ्रूट। पॉड, पॉड का क्या है, पी, फ्रेंच बीन, काउपी, ये सब हो गया। अब फिर है रूट, रूट का क्या है, रूट किसका खाते हैं हम लोग, कैरोट का, टर्निप का, रेडिश का, ये सब हो गया बेसिकली।
हाँ, अब आते हैं रिवॉल्यूशन के ऊपर। फ्रेंड्स, रिवॉल्यूशन के ऊपर मैंने एक अच्छा सा वन मिनट का सीरीज का वीडियो मैंने बना रखा है, उसमें बहुत अच्छे से मैंने समझा रखा है। एक मिनट के अंदर आपको पूरा का पूरा रिवॉल्यूशन, वो किस लिए स्टार्ट किया गया था, किसका प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए स्टार्ट किया गया था, और मैंने ये भी बता रखा है कि उसके फादर कौन है। यहाँ पे मैंने फादर को मेंशन नहीं किया है जानबूझ के, क्योंकि आपको वो जाके वो वीडियो देखनी पड़ेगी, ठीक है। बस एक मिनट का वीडियो है, ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, तो आप उसको जाके देख सकते हो। अच्छे से मैंने वो वीडियो में पूरी अच्छे से समझा रखी है, ठीक है। तो रिवॉल्यूशन और उस रिवॉल्यूशन का जो मेन फोकस है वो किसके ऊपर किया गया था, ठीक है। तो वाइट रिवॉल्यूशन मिल्क के ऊपर आपको पता है, ब्लू रिवॉल्यूशन फिश के ऊपर आपको पता है, सॉरी ब्राउन रिवॉल्यूशन आपको किसके ऊपर, मतलब कि किसके लिए, फूड प्रोसेसिंग के लिए। अब आपका है grey revolution, grey revolution fertiliser के लिए, ठीक है। फिर है yellow revolution, yellow revolution mustard के लिए भी है, आपको वाइल्ड सीड प्रोडक्शन के लिए भी है, ठीक है। अब आपको रेड रिवॉल्यूशन, रेड रिवॉल्यूशन आपको टोमेटो के लिए है, ठीक है। आपको पिंक रिवॉल्यूशन, पिंक रिवॉल्यूशन आपको जो प्रॉन होता है ना उसके लिए है, उसका प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए था। अब है golden revolution, golden revolution golden colour का क्या होता है, हनी भी गोल्डन कलर का होता है, ठीक है, हनी गोल्डन कलर का होता है, तो हनी प्रोडक्शन से आप याद कर सकते हो। रेनबो, रेनबो क्या होता है, मतलब कि पूरा का पूरा, अब देखो जो भी लाइट है वो सेवन लाइट, मतलब जो भी व्हाइट लाइट है वो मेनली सात कलर का होता है, ठीक है, विबजियोर, विबग्योर जो भी है, ठीक है, आपने पढ़ा होगा। तो सातों का सातों कलर, यानी कि पूरा का पूरा कलर किस में आ जाता है, रेनबो में आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही पूरा का पूरा agriculture सेक्टर का डेवलपमेंट किसमें हुआ, रेनबो में हुआ। तो नेक्स्ट है प्रभानी, प्रभानी जो है ओकरा, है ना। अब है सिल्वर, सिल्वर का क्या है, एक प्रोडक्शन, एक प्रोडक्शन के लिए सिल्वर रिवॉल्यूशन ये किया गया था। नेक्स्ट है round revolution, round revolution potato के लिए बनाया गया था, ठीक है। फिर से देखना क्या एक बार, white revolution for milk production, blue revolution is related to, आपको ऐसे पूछ देगा blue revolution is related to which production, मतलब कि किसके प्रोडक्शन के लिए। अब नेक्स्ट है ब्राउन रिवॉल्यूशन फूड प्रोसेसिंग के लिए, ग्रे रिवॉल्यूशन फर्टिलाइजर प्रोडक्शन के लिए, yellow revolution is related to which sector, तो आपको लिखना पड़ेगा, आपको टिक मारना पड़ेगा वाइल्ड सीड प्रोडक्शन के सेक्टर के लिए था, ठीक है। रेड रिवॉल्यूशन टोमेटो के लिए और मीट के लिए भी शायद था, देख लेना एक बार। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि पिछली वाली जो वीडियो है मैं आपको रिकमेंड जो कर रहा हूँ, आपको मैं ऊपर, ऊपर भी लिंक दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, आप जाके उसमें से देख लेना, ठीक है। ऊपर आई बटन पे लिंक मिल जाएगा आपको। नेक्स्ट है आपको गोल्डन हनी प्रोडक्शन के लिए आपको क्या है, नेक्स्ट बचा क्या, रेनबो प्रभानी सिल्वर राउंड, ये क्या है, रेनबो हो गया आपको agriculture के सारे sector, all sectors of agriculture. Next है प्रभानी ओकरा के लिए, और सिल्वर जो है एक प्रोडक्शन के लिए, राउंड जो है वो पोटैटो के लिए, ठीक है। होप आपको याद हो गया होगा।
अब कुछ कुछ इंपॉर्टेंट प्रैक्टिसेस से क्वेश्चन आ जाते हैं। कैसे कि अगर आपको बोल देगा कि डी शूटिंग जो होता है, है ना, क्या बोल देगा, डी शूटिंग जो होता है वो किस क्रॉप के लिए होता है, या फिर ऐसे दे देगा the important practice named de shooting, ठीक है, जिसका नाम डी शूटिंग है, that is related to which crop, that is related to which fruit, that is related to which vegetable, which plant, ऐसे ऐसे दे देगा क्वेश्चन, तो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो देख लेते हैं स्टॉपिंग और पिंचिंग क्या होता है, किसमें होता है, पिंचिंग आपको टोमेटो में भी होता है, है ना, ध्यान रखना। स्टॉपिंग और पिंचिंग किसमें होता है, क्राइसेंथेमम में होता है, रोज में होता है, कार्नेशन में होता है, मैरीगोल्ड में होता है, ठीक है। ये बेसिकली फ्लावर क्रॉप हो गया, है ना, ऑर्नामेंटल वाला हो गया। अब डिशूटिंग किसमें होता है, कार्नेशन में होता है, क्राइसेंथेमम में होता है, ठीक है। अब डिसबडिंग किसमें होता है, डिसबडिंग, डिसबडिंग बेसिकली वही होता है, क्राइसेंथेमम, रोज और कार्नेशन, ठीक है। बेसिकली ये कॉमन है तीनों में। अब आते हैं वेजिटेबल के ऊपर। अर्थिंग अप सबको पता है, पोटैटो। डिफोलिएशन किसमें होता है, जैस्मिन में होता है, ठीक है, याद रखना, ये कुछ अलग सा नाम है डिफोलिएशन, पूछ देगा क्योंकि अर्थिंग अप सबको पता है। और विंटरिंग, विंटरिंग किसमें होता है, रोज में होता है। बेंडिंग भी रोज में होता है, ठीक है। स्टैकिंग किसमें होता है, कार्नेशन में होता है। अब आप मुझे बताओगे, मैं बीच बीच में क्वेश्चन ऐसे पूछता रहूँगा, ठीक है, तो आप मुझे बताओगे रिपोर्टिंग किसमें होता है कमेंट में। अब नेक्स्ट है पिंचिंग, पिंचिंग किसमें होगा, टोमेटो में, मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया। पिंचिंग एक और में होता है, क्राइसेंथेमम, रोज, कार्नेशन, मैरीगोल्ड, इन चारों में भी पिंचिंग होता है, ठीक है। और आपको पिंचिंग टोमेटो में भी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब फोर्सिंग, फोर्सिंग किसमें होता है, लिली में होता है, याद रखना, फोर्सिंग किसमें होता है, लिली में होता है, ठीक है। क्राउन क्लीनिंग, ये भी मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है, क्राउन क्लीनिंग, जो कि कोकोनट में होता है, याद रखना, स्टार मार्क। नेक्स्ट है डीनेवलिंग, ठीक है, डीनेवलिंग क्या है, बनाना, सॉरी डीनेवलिंग किसमें होता है, बनाना में होता है। नेक्स्ट है डीसकरिंग, डीसकरिंग भी आपको पता है बनाना में भी होता है, सॉरी बनाना में होता है और क्राइसेंथेमम में भी होता है, ठीक है। और डी टॉपिंग किसमें होता है, डी टॉपिंग आपको मेज में होता है, ठीक है, किसमें होता है, आपको मेज में होता है, क्वेश्चन यहाँ से आता है। फिर डी थ्रेसिंग, डी थ्रेसिंग किसमें होता है, ग्रेन में होता है, ठीक है। इसमें कौन सा प्रैक्टिसेस होता है वो मैंने आपको अभी बता दिया। हाँ, तो हम अब पहुंच गए हैं किसमें पता है, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है डिजीज, डिसऑर्डर, डिफिशियंसी। ये सबसे क्वेश्चन, इन सबसे क्वेश्चन हमेशा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। किसमें किसमें, डिजीज, डिफिशियंसी और डिसऑर्डर। एक एक करके देख लेते हैं, पहले फ्रूट्स का देखेंगे फिर वेजिटेबल का देखेंगे, खत्म हमारा, ठीक है। तो मैंगो में क्या होता है, कौन सा कौन सा डिजीज होता है, आपको एंथ्राक्नोज आपको देखने को मिल जाएगा।
ठीक है, ये बेसिकली एक फंगस के कारण होता है। कौन सा फंगस है? कोलेटोट्राइकम माइनर। कौन सा है? कोलेटोट्राइकम माइनर, ठीक है। आपसे पूछ लेगा एंथ्राकोनोज इज कॉज्ड बाय, है ना, जो पैथोजन है उसका कौन है, एंथ्राकोनोज इज कॉज्ड बाय, बोल देगा आपको फंगस, वायरस, फिर बैक्टीरिया, ठीक है, पैथ-, आ, फिर आपको नेमाटोड, ये चारों ऑप्शन दे देगा बेसिकली। क्वेश्चन इजी पूछता है लेकिन ट्रिकी घुमा कर पूछता है। तब है बनाना, बनाना का बंची टॉप, याद रखना बंची टॉप, बाबू वायरस, बाबू भैया, ठीक है, बंची टॉप। फिर है कोकन, कोकन एक वायरस है, सॉरी वायरस से ये डिजीज फैलता है। और हाँ, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और, एक टाइप का और क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। अब बोल देगा जो कोकन एग्जाम्पल अभी जो पढ़े उसी का एग्जाम्पल ले लेते हैं। कोकन जो बोलेगा कि कोकन का जो वायरस है ना वो ट्रांसमिट किससे करता है, क्योंकि वायरस बैक्टीरिया वगैरह खुद उसके पास एबिलिटी नहीं होती है ट्रांसमिशन की, यानी अफेक्टेड प्लांट से हेल्दी प्लांट में जाने की, उसमें कोई ना कोई एजेंट काम करता है, ठीक है। तो कौन सा एजेंट से ट्रांसमिट होता है? तो ये वायरस जो होता है कोंकण में जो कोकण, सॉरी कोंकण बोल रहा हूँ, कोकण में जो वायरस होता है, जिस वायरस से ये कोकण डिजीज कॉज्ड होता है, वो एफिड से बेसिकली ट्रांसमिट होता है, ठीक है, ये याद रखना। अब है नेक्स्ट है साइट्रस। साइट्रस में मैंने तीन बताया था, ठीक है। गुमोसिस, गुमोसिस किससे होता है? फाइटोप्थोरा स्पेसिस से होता है, ठीक है। फिर बैक्टीरियल कैंकर, बहुत ज़्यादा आपने इसका नाम सुना होगा, जैंथोमोनास सिट्रे, ठीक है, ये लीफ माइनर, लीफ माइनर से ये ट्रांसमिट होता है। अब है पपाया, पपाया क्या है? पपाया का leaf curl, damping off, damping off तो बेसिकली नर्सरी का ही है, है ना, फीडिंग स्पॉट, ठीक है। ये इसका जो वायरस है लीफ कर्ल का, ये वाइट फ्लाई इंसेक्ट, इंसेक्ट है, वो ट्रांसमिट करता है। और डैम्पिंग ऑफ पाइथम स्पेसीज ये कॉज करता है। और क्या बोलते हैं, रिंग रिंग स्पॉट जो है यहाँ बेसिकली ट्रांसमिटेड होगा, ठीक है। तो रिंग स्पॉट जो है उसका जो वायरस होता है वो कौन ट्रांसमिट करता है? वो एफिड ट्रांसमिट करता है, यानी कि फ्रॉम अफेक्टेड प्लांट या from disease plant to healthy plant, okay. Next है पोमेग्रेनेट, यानी कि अनार, बैक्टीरियल ब्लाइट, जैंथोमोनास ये कॉज करता है, ये बैक्टीरियल है, ध्यान रखना ये बैक्टीरिया से फैलता है, नाम से पता चल रहा है। फिर गुआवा, आपको ऐसा नहीं देगा कि bacterial blight is caused by bacteria virus, नाम से पता चल ही जाएगा भाई, तो वो बेवकूफ़ थोड़े ना है, आपको ऐसा ऐसा देगा। कोकन आपको दे देगा एंथ्राकोनोज, ठीक है।
आपको दे देगा लीफ कर्ल, किससे फैलता है भाई बताओ, अगर अच्छे से पढ़ोगे तो बताओगे, नहीं पढ़ोगे तो नहीं बताओगे। अब गुआवा, गुआवा को देख लेते हैं। गुआवा में विल्ट डिजीज जो होता है सबसे ज़्यादा होता है, वो फ्यूजेरियम से होता है, वो कॉज करता है फ्यूजेरियम। अब ये फ्रूट का तो हो गया। अब आते हैं वेजिटेबल के ऊपर। वेजिटेबल में हो जाता है टोमेटो, टोमेटो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका लीफ कर्ल पूछता है, इसका जो वायरस होता है वो ट्रांसमिट करता है वही वाइट फ्लाई। नेक्स्ट है बैक्टीरियल ब्लाइट, ठीक है, बैक्टीरिया से फैलता है, नाम से लग रहा है। अब है पोटैटो, पोटैटो लेट ब्लाइट नाम सुना होगा, अर्ली ब्लाइट नाम सुना होगा, ब्राउन रॉट नाम सुना होगा, ठीक है। इसका जो पैथोजन है कौन है, फाइटोप्थोरा इन्फेस्टन। इसका जो पैथोजन है कौन है, अल्टरनेरिया सोलेनी, ठीक है, अर्ली ब्लाइट का, सॉरी अर्ली ब्लाइट का, नॉट ब्राइट। अब है चिली, तो ब्रिंजल है क्या, लिटिल लीफ, ठीक है। लिटिल लीफ, अ, कैसे होता है, फाइटो, अ, फाइटोप्लाज्मा से होता है, आपको पूछ लेगा फाइटोप्लाज्मा से, मतलब कि लिटिल लीफ किससे होता है, is cause due to phytoplasma, ठीक है। अब नेक्स्ट है, अ, ये कैसे ट्रांसमिट होता है हमारा लीफ हॉपर, जैसे वाइट फ्लाई से आपका लीफ कर्ल का वायरस ट्रांसमिट होता है ना, तो वैसे ही लीफ, अ, सॉरी लिटिल लीफ का जो फाइटोप्लाज्मा है वो किससे ट्रांसमिट होता है, तो लीफ हॉपर उसको, अ, ट्रांसमिट करता है। नेक्स्ट है okra, okra yellow vein mosaic most important है, और इसका जो वायरस है वही सेम वायरस है, येलो वेन मोजाइक वायरस। अब आ जाते हैं डिफिशियंसी और disorder, physical, uh, sorry physiological disorder और न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी। तो सबसे पहले देखते हैं मैंगो का। तो मैंगो का जो ब्लैक टिप, जिसको नेक्रोसिस भी बोलते हैं, आपको कुछ भी पूछ देगा, necrosis in mango is caused due to deficiency of, कौन सा न्यूट्रिशनल एलिमेंट के डिफिशियंसी के कारण होता है, तो आपको boron. Leaf scorching, leaf scorching किसके कारण होता है, पोटेशियम, ठीक है। नेक्स्ट है साइट्रस, साइट्रस में क्या होता है, ये एक येलो लीफ होता है, मोलिब्डेनम के कमी के कारण होता है, मोलिब्डेनम की डिफिशियंसी के कारण होता है ये डिसऑर्डर। नेक्स्ट हमारा डाईबैक, डाईबैक किसके कमी के कारण होता है, कॉपर। लिटिल लीफ ये भी कॉपर, और गुमोसिस ये भी कॉपर। अ, ये तीनों का तीनों जो है ये कॉपर के कारण के, अ, कॉपर की कमी के कारण ही होता है, ओके। नेक्स्ट है पोमेग्रेनेट, पोमेग्रेनेट, अ, में एक होता है फ्रूट क्रैकिंग, मतलब फ्रूट जो होता है ना वो फट फट जाता है, क्रैक हो जाता है बाहर से, तो ये तीन के कमी के कारण होता है। किसके किसके, कैल्शियम, बोरोन और पोटेशियम। नेक्स्ट हमारा गुआवा, गुआवा, अ, गुआवा में क्या होता है, ब्रॉन्जिंग, ठीक है, जिंक की कमी के कारण ये ब्रॉन्जिंग होता है। नेक्स्ट हमारा टोमेटो, टोमेटो में क्या होता है कि फ्रूट क्रैकिंग होता है, आपने देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा। नेक्स्ट है कैट फेस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है भैया, कैट फेस।
ठीक है। और ये भी इंपॉर्टेंट है, blossom end rot, B E R आपको दे देगा, ठीक है, ब्लूसोम एंड रॉट। अब जो है ये कैल्शियम की कमी के कारण होता है। अब ये कैट फेज जो है एबनॉर्मल कंडीशन है इसका, है ना। और फ्रूट क्रैकिंग जो है वो बोरोन की कमी के कारण होता है। अब कॉलीफ्लावर, कॉलीफ्लावर कैसे, कॉलीफ्लावर का कौन कौन सा डिफिशियंसी है? कॉलीफ्लावर का डिफिशियंसी है आपको बॉटनिंग, आपका हॉलो स्टेम जो कि बोरोन की कमी के कारण होता है, आपका विफ्टेल जो कि मोलिब्डेनम की कमी के कारण होता है, आपका क्लोरोसिस जो कि मैग्नीशियम की कमी के कारण होता है, आपका ब्राउनिंग जो कि बोरोन उसके कमी के कारण होता है। अब बटनिंग, बटनिंग किस कमी के कारण होता है, किसके कमी के कारण होता है? वो होगा नाइट्रोजन की कमी के कारण, ठीक है, कॉलीफ्लावर। तो हमने ये देख लिया, मैंगो, मैंगो का देख लिया कौन कौन सा डिफिशियंसी डिसऑर्डर, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है वो देख लिया। फिर साइट्रस का देख लिया, पोमेग्रेनेट का देख लिया, गुआवा का देख लिया, आपका टोमेटो का देख लिया, आपका कॉलीफ्लावर का देख लिया, ठीक है। अब कुछ फ्रूट, सॉरी फ्रूट और वेजिटेबल यहाँ भी है। सबसे पहला चिली, चिली का सन स्कैल्ड होता है एक, ठीक है। ये सन का जब डायरेक्ट धूप पड़ता है ना उसके, उसके कारण ये होता है। नेक्स्ट है फ्रूट क्रैकिंग, फ्रूट क्रैकिंग जो होता है कैल्शियम की कमी के कारण होता है, ठीक है। अब ब्रिंजल, ब्रिंजल में कैलेक्स विदरिंग होता है, ये किसके कारण होता है? अगर कैल्शियम कंटेंट ब्रिंजल में ज़्यादा पाया जाएगा तो आपका कैलेक्स जो होता है, कैलेक्स विदरिंग हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है शुगर बीट, शुगर बीट में क्या होता है? हॉलो हार्ट या फिर हार्ट रॉट, ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये बोरोन की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट है हमारा एप्पल, एप्पल एक फ्रूट है जिसमें फ्रूट क्रैकिंग जो होता है वो बोरोन की कमी के कारण होता है। किसकी कमी के कारण? बोरोन की कमी के कारण। नेक्स्ट है आंवला, ओनला नहीं है फ्रेंड्स, आंवला है, ठीक है। ये है इंटरनल नेक्रोसिस इसका होता है, वो भी बोरोन की कमी के कारण, इंटरनल नेक्रोसिस। नेक्स्ट है शुगर केन, शुगर केन क्या है, आ, कौन सा डिसऑर्डर, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर? पहाला ब्लाइट। कौन सा? पहाला ब्लाइट। ये मैंगनीज की कमी के कारण होता है। किसकी कमी के कारण? मैंगनीज की कमी के कारण। तो यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले आपको मैं ले चलता हूँ हर्बिसाइड, जो बाकी, जो बाकी था ना, जो बचा हुआ था हमारा टॉपिक। हाँ, तो ये रहा हमारा हर्बिसाइड। हाँ तो फ्रेंड्स हम कहाँ थे? ये हर्बिसाइड पे, ठीक है। तो हर्बिसाइड है तो लास्ट टॉपिक बचा हुआ है आज के क्लास का, तो उसके बाद क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, उसके बाद हमारा क्लास खत्म आज का, ठीक। तो फ्रेंड्स हर्बिसाइड जो वर्ड है और वीडीसाइड जो वर्ड है, ठीक है, दोनों में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है, तो उसे मैं क्लियर कर देता हूँ। हर्बिसाइड जो वर्ड है ना, वो बेसिकली दो वर्ड से मिलकर बना है, कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड। कौन कौन सा? हर्बा और सेडर। सेडर मतलब होता है किल, हर्बा मतलब कोई भी प्लांट, यानी कि ये बेसिकली किसी भी प्लांट को किल करने के लिए यूज किया जाता है। लेकिन वीडीसाइड जो है वीड्स और सीडर, ये दो वर्ड से बना है, यानी कि केवल और केवल वीड को क्लिक सॉरी किल करेगा, ठीक है, अपने मेन क्रॉप के जो फील्ड है वहाँ से वीड को केवल किल करेगा। अब ये तो हुआ कॉमन सा बात, ये सब कोई पूछने वाला है नहीं एग्जाम में। एग्जाम में पूछेगा कहाँ से, क्वेश्चन कहाँ से आएंगे? देखो क्वेश्चन यहाँ से आएंगे कि ये जो फ्लूक्लोरालिन है ना, फ्लूक्लोरेलिन, ये जो एट्राजिन है ना, ये जो एलाक्लोर है, ये जो ब्यूटाक्लोर है, ये सब आएंगे किस में? प्री इमरजेंस के एग्जाम्पल है या फिर प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन के एग्जाम्पल है या फिर two four D post emergence का एग्जाम्पल है। तो ये किस टाइप का हर्बिसाइड है, वीडीसाइड है, इस टाइप से आपको क्वेश्चन आता है, देखने को मिलता है एग्जाम में, ठीक है। तो फिर हम अब देख लेते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ हर्बिसाइड, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पांच बेसिस में बेसिकली क्लासीफाई किया गया है। पहला है based on time of application, next है बेस्ड ऑन सेलेक्टिविटी, नेक्स्ट है based on size of weed, next है बेस्ड ऑन ड्यूरेशन, नेक्स्ट है बेस्ड ऑन हमारा मोड ऑफ एक्शन, कैसे एक्शन करेगा, कि केवल एक पर्टिकुलर वीड को मारेगा या फिर केवल एक पर्टिकुलर प्लांट को मारेगा या पूरा का पूरा खेत मार देगा, ठीक है। तो वो होता है मोड ऑफ एक्शन। अब बात करते हैं ड्यूरेशन की। ड्यूरेशन मतलब कि अभी के लिए, हाल फिलहाल के लिए, मतलब कि टेम्परेरी हमें वो वीड किल करना है या फिर परमानेंट हमारे फील्ड से हटाना है वो वीड, वो ड्यूरेशन हो गया, ठीक है, टेम्परेरी और परमानेंट। अब है साइज ऑफ वीड, यानी कि जिसको स्पेक्ट्रम भी बोलते हैं। अब बहुत सारा वीड है ना कि जिसका पत्ता जो है वो पतला रहता है, बहुत सारा वीड है जिसका पत्ता हल्का ब्रॉड रहता है, है ना। तो उस किस टाइप के वीड को मारेगा, साइज पे डिपेंड करता है वो वीड के, ठीक है। नेक्स्ट है सेलेक्टिविटी, कि ये एक सेलेक्टिव पार्ट एक पर्टिकुलर वीड को मारेगा या फिर आ, मतलब जो भी उसके सामने, जो भी उसके ये कंटेक्ट में आएगा उसको सेलेक्ट करके पूरा मार देगा, ठीक है। नेक्स्ट टाइम ऑफ एप्लीकेशन, कब वो अप्लाई करेंगे हम उस हर्बिसाइड को, उस वीडीसाइड को, क्या प्लांट सोइंग होने से पहले, क्या हम वीड उगने से पहले या फिर वीड उगने के बाद उसको किल करने के लिए हर्बिसाइड डालेंगे या फिर वीडीसाइड डालेंगे, तो वो होता है टाइम ऑफ एप्लीकेशन, ठीक है। तो एक एक करके देख लेते हैं। टाइम ऑफ एप्लीकेशन के बेसिस पे तीन टाइप का हर्बिसाइड या फिर वीडीसाइड बोलो तो वो होता है। पहला है प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन, मतलब कि प्लांट जब हम सोइंग करते हैं ना, प्लांटिंग जब हम करते हैं मेन मेन क्रॉप का, तो उसके प्लांटिंग करने से पहले हम क्या करते हैं, सोइंग करने से पहले हम क्या करते हैं कि टिलेज करते हैं, प्लॉइंग करते हैं और हर्बिसाइड वगैरह मिलाते हैं, ताकि सॉइल में जो भी वीड का सीड वगैरह होगा वो ख़त्म हो जाएगा, वो किल हो जाएगा। तो उसके लिए हम प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन वीडीसाइड या फिर हर्बिसाइड का यूज हम करते हैं। तो इसका एग्जांपल।
फ्लूक्लोरालिन हो गया, ईपीटीसी हो गया, ये दोनों एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट है प्री इमरजेंस। प्री इमरजेंस का मतलब क्या हुआ? प्री इमरजेंस का मतलब वो हर्बिसाइड हो गया जो कि प्लांट तो सोइंग हो गया हमारा, ठीक है, उसको सोइंग होने से पहले हमने फ्लूक्लोरालिन ईपीटीसी मिला दिया था, यानी कि प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन वाला जो वीडीसाइड था, हर्बिसाइड था, वो मिला दिया था, मिक्स कर दिया था, तो वहाँ पे ख़त्म हो गया, किल हो गया। अब बहुत सारे वीड होगा जो बच जाएगा वहाँ से भी, बच जाने के बाद वो क्या होगा, प्लांट हमारा सोइंग हो गया, प्लांट हमारा बढ़ गया, तो धीरे धीरे वो भी बढ़ने लगेगा, ठीक है। जब हम वहाँ पे पानी देंगे, फर्टिलाइजर देंगे, मैन्यूर मैन्यूर देंगे, न्यूट्रिशन देंगे, तो वो भी धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। तो क्या हुआ कि बढ़ने से पहले सोइंग होने, मतलब कि प्लांट तो सोइंग हो गया ना, अब सोइंग होने के बाद बहुत सारा वीड बढ़ जाता है, तो बढ़ने से, वीड को बढ़ने से पहले ही उसे ख़त्म कर दो, ठीक है, तो प्री इमरजेंस हो गया, यानी कि इमरजेंस होने से पहले, वीड उगने से पहले उसे ख़त्म कर दो। तो उसके लिए एट्राजिन, एलाक्लोर और ब्यूटाक्लोर, ये तीनों यूज किया जाता है, ठीक है। फिर पोस्ट इमरजेंस, पोस्ट इमरजेंस का मतलब कि वैसा, मतलब कि अभी वीड उग गया, ठीक है, वीड उग जाने के बाद हम लोग हर्बिसाइड देते हैं, वो उसे किल कर दे। तो टू फोर डी यानी पोस्ट इमरजेंस, इमरजेंस होने के बाद, वीड उगने के बाद, ठीक है, टू फोर डी आइसोप्रोटोरॉन ये हो जाता है इसका एग्जाम्पल। मेन आपको AFO में यही पूछ, यही पूछ देगा कि बताइए भैया फ्लूक्लोरालिन जो है, ईपीटीसी जो है, एट्राजीन जो है, एलाक्लोर, ब्यूटाक्लोर, टू फोर डी, आइसोप्रोटोरॉन, ये सब जो है किसका एग्जाम्पल है, किस टाइप का वीडीसाइड है। अभी बोल देगा वीडीसाइड है भी या फिर रोडेंटिसाइड है कि क्या है, ठीक है, मैंने पहले आपको बता दिया कैसे क्वेश्चन पूछता है। अब नेक्स्ट आ जाते हैं हमारा सिलेक्टिविटी, यानी कि सिलेक्ट करके मारेगा कि ऐसे ही सबको मार देगा। तो सेलेक्टिव यानी कि एक पर्टिकुलर सेलेक्ट करके मारेगा, ठीक है। टू फोर डी आपका आइसोप्रोटोरॉन, आपका पेंडीमेंथालिन, सॉरी पेंडीमेथालिन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा नॉन सेलेक्टिव, यानी सबको मार देगा, किसी को सेलेक्ट नहीं करेगा, किसी को छोड़ेगा नहीं, ठीक है, पाराक्वाट, डाइक्वाट, ओके। अब है कि साइज ऑफ वीड, यानी कि स्पेक्ट्रम के बेसिस पे, तो वो क्या होता है, नैरो स्पेक्ट्रम, ब्रॉड स्पेक्ट्रम, ठीक है। नैरो लीफ को मारेगा, ब्रॉड लीफ को मारेगा, वो होता है बेसिकली। तो एट्राजिन नैरो स्पेक्ट्रम है, ब्यूटाक्लोर नैरो स्पेक्ट्रम है, और टू फोर डी जो है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, ओके। नेक्स्ट हमारा ड्यूरेशन, टेम्परेरी किल करना है या फिर परमानेंट के लिए हटा देना है, ओके। तो ड्यूरेशन के लिए हो जाता है ये दो, टेम्परेरी वीडिसाइड और परमानेंट वीडिसाइड। तो ये हो जाएगा मेथाइल ब्रोमाइड, और फिर ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, टेम्परेरी का, है ना। और परमानेंट का एग्जाम्पल हो जाएगा आपको ट्रायाजीन, ठीक है। अब है मोड ऑफ एक्शन, एक्शन कैसे दिखाएगा, एक होता है कंटेक्ट में आने पे किल कर देता है, यानी कि जैसे हम वीड वीडिसाइड स्प्रेड किए, ठीक है, कि जैसे हम वीडिसाइड स्प्रे किए वो जिसके जिसके कांटेक्ट में आता जाएगा उसको उसको किल करते जाएगा। तो वो हो गया पैराक्वाट, वो हो गया डाइक्वाट, ठीक है, एक हो गया प्रोपेनिल। अब आपको लग रहा होगा भैया कांटेक्ट तो वही है ना कि जिसके कांटेक्ट में आएगा वो खत्म होता जाएगा, यानी कोई सिलेक्ट ही नहीं कर रहा है, तो वो हो जाएगा नॉन सेलेक्टिव टाइप का। तो देखो ना कि दोनों का एग्जाम्पल सेम ही है, पैराक्वाट डाइक्वाट इसमें भी है नॉन सेलेक्टिव में, याद आया। अब कॉन्टैक्ट में भी पैराक्वाट डाइक्वाट है, एक प्रोपेनिल है, ओके। अब सिस्टमेटिक, एक सिस्टमेटिक मैनर में ये करेगा, उसमें क्या होता है जाइलम फ्लो में घुस जाता है और उसके बाद अपना जो इफेक्ट दिखाना है वो दिखाता है वीडिसाइड, ठीक है। तो उसमें टू फोर डी और एट्राजीन उसका एक एग्जाम्पल है सिस्टमेटिक का, सॉरी सिस्टमिक का। तो ये हुआ अपना ख़त्म आज का क्लास, और अब चलते हैं हम क्वेश्चन डिस्कस करने में। क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। हाँ तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन है, देखो कैसे आता है, AFO 2020 का क्वेश्चन है, ठीक है। कलर चेंज कर लेता हूँ मैं, ठीक है। What is the botanical name of pomegranate? अनार का बॉटनिकल नेम क्या है? प्यूनिका ग्रैंटम है, साइट्रस रेटिकुलाटा है, प्रूनस डोमेस्टिका है, विटिस वेनिफेरा है, या फिर पर्सिया अमेरिकाना है, कौन सा है भैया? तो ये हो जाएगा प्यूनिका ग्रेनेटम, मैंने अभी पढ़ाया भी है। नेक्स्ट है दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस का AFO का, ठीक है। पंजेंसी ऑफ ओनियन किसके कारण होता है? अलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड या फिर डाई अलाइल डाइसल्फाइड या फिर आइसोसाइनाइड या फिर क्या एंथोसाइनिन, क्या मेमोडिकोसाइट, क्या किसके कारण होता है? अलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड, ठीक है। Propagation method used in banana crop बोला था ना, आता है कुछ अलग जो दिखता है। Grafting, layering, seed, tree budding सब कॉमन है। अलग कौन दिखा? बनाना का स्वॉर्ड सकर आया अलग सा। नेक्स्ट है पेंडीमेंथालिन, सॉरी पेंडीमेथालिन किसके लिए यूज किया जाता है? बोला था ना इस टाइप का क्वेश्चन आता है, दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है। वीड के लिए, वायरस किल करने के लिए, फंगस के लिए, बैक्टीरिया, नेमेटोड, किसके लिए भैया? वीड के लिए। और किस टाइप का वीड है आप मुझे कमेंट में बताओगे। बी ई आर बताया था ना, ब्लूसोम इंड रॉट किसमें होता है? टोमेटो में होता है। भैया टोमेटो तो यहाँ पे दो दिया है, यहाँ पे तो भैया हम टोमेटो भर देंगे, लेकिन ड्यू टू डिफिशियंसी ऑफ किसके? दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है, इसके डिफिशियंसी के कारण, कैल्शियम के डिफिशियंसी के कारण, इसके कैल्शियम के, ठीक है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
अब देखते हैं कुछ और questions. Removal of male flower in banana after completion of female phase, ठीक है। अब यहाँ पर डी, डी नेवेलिंग के बारे में मैंने बताया, डी सकरिंग के बारे में बताया, डी टॉपिंग के बारे में बताया, डी थ्रेसिंग के बारे में बताया, यानी बनाना में कौन सा कौन सा ये होता है उस सब के बारे में बताया। अब आपका काम वही है, बचा जाता है कि आप इन सारे क्वेश्चन को प्रैक्टिस करो, ठीक है, और कमेंट में बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। गोल्डन रिवॉल्यूशन किससे रिलेटेड है, दो हज़ार बीस का क्वेश्चन है, ये भी मैंने बताया, ठीक है। अब देखो क्राउन क्लीनिंग जो है वो किससे रिलेटेड है, कोकोनट से रिलेटेड है भैया, बताया है, दो हज़ार बीस का क्वेश्चन है। देख लो कैसे क्वेश्चन आ रहा है। अब इरेगुलर वैरायटी किसकी है, मैंने बार बार बोला था भैया इरेगुलर वैरायटी पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, आम्रपाली दो हज़ार बीस का क्वेश्चन है। फिर regrowth of crop from stubble is called coconut, sorry coconut नहीं, आपका शुगर केन में एक रैटूनिंग प्रोसेस होता है। उसमें क्या होता है कि आपने भी देखा होगा कि काट दिया जाता है, जब हार्वेस्ट होता है तब स्टेबल छोड़ दिया जाता है, ठीक है, स्टेबल छोड़ दिया जाता है, फिर वो रीग्रोथ होकर फिर ये आपका शुगर केन बनता है, या फिर उसे फिर सोइंग कर दिया जाता है, सैट्स बोलते हैं उसको। तो वही है कि regrowth of crop from stubble, उसको रैटूनिंग बोलेंगे, ठीक है। म्यूटेशन, क्लोनिंग, स्टनिंग, फिर कटिंग वगैरह बोलेंगे नहीं। फिर ट्रॉपिकल फ्रूट कौन सा है, तो ट्रॉपिकल फ्रूट जो होता है ना, वो जो गर्मी वाला जो सीजन होता है, ज्योग्राफी पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा, ट्रॉपिकल रीजन होता है आपका, सब ट्रॉपिकल रीजन होता है आपका, टेम्परेट रीजन होता है, ये बेसिकली रीजन्स होते हैं, जगह रीजन्स मतलब। तो ट्रॉपिकल फ्रूट जो होता है कहाँ उगता है, ट्रॉपिकल रीजन में उगता है, यानी गर्मी वाला जो है, ओके। अब एक हो गया टेम्परेट, यानी कि जिस जो जिसको उगने के लिए ठंडा चाहिए, ठंडा इलाका में उगता हो, वो टेम्परेट हो गया। तब इसमें से तो आपको पता चल ही गया होगा ना गर्मी वाले में कौन है, ठीक है। एप्पल तो है नहीं भैया, एप्पल नहीं है। तो आगे देखते हैं, Totapari is a variety of, किसका वैरायटी है देख लो। फिर ब्लैक हार्ट ऑफ पोटैटो किसके कारण होता है, देखे किसके डिफिशियंसी के कारण होता है। Citrus cracking is due to deficiency of, citrus cracking किसके कारण होता है, मैंने तीन बताया था। अब फ्रूट ऑफ पाइनएप्पल मैंने बताया था कि कुछ अलग सा दिखता है, क्या अलग सा दिखता है, सोरोसिस नाम।
तो ऐसे ऐसे आप, आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि क्वेश्चन कैसे कैसे आता है, ठीक है। कुछ कुछ जो है आपको मैंने नहीं बता रखा है, जैसे कि ब्लैक हार्ट ऑफ पोटैटो, क्योंकि एक वीडियो में दो घंटे में पूरा का पूरा आपको कवर नहीं कराया जा सकता, ये आपको भी पता होगा, ठीक है। एक साल का सिलेबस आपको दो घंटे में नहीं मिल सकता, तो कुछ कुछ पोर्शन आपका छूट गया होगा, तो लास्ट में जो जो भी छूटा होगा मैं आपको कवर करा दूंगा। तो मैक्सिमम पोर्शन जो है यहाँ पे वो कवर हो चुका है, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और को भी शेयर कीजिए, और अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट कीजिए, या फिर कोई अगर चीज़ छूटा, कोई अगर टॉपिक छूटा तो वो भी कमेंट कर दीजिए, ताकि मुझे पता चल सके भैया ये टॉपिक पढ़ाना है, मैं लास्ट में आपको कवर करा दूंगा, आप टेंशन मत लीजिए। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए होगी तो आप telegram ग्रुप और आपको वा-, मेरे Whatsapp group में ऐड हो सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।